Welcome back to RD BIO HUB. CLASS 12 का टॉपिक करेंगे हम लोग आज, चैप्टर नंबर 14 का जो हमारे रिमेनिंग है। होप कि आज चैप्टर आपका कंप्लीट करा दूँ मैं ये। तो लास्ट टॉपिक्स तक हम लोगों ने कर लिया था इकोलॉजिकल पिरामिड्स के बारे में। आज हम लोग स्टडी करेंगे ECOLOGICAL SUCCESSION। ठीक है, तो ECOLOGICAL SUCCESSION जो वर्ड है, सबसे पहले तो देखते हैं दिया किसने था, हु प्रपोज द वर्ड या डिस्कवर किसने किया था, कॉन्सेप्ट किसने दिया था। तो ये कॉन्सेप्ट दिया था हल्ट ने इन 1885। ठीक है, चैप्टर नंबर 13 में आप लोगों ने जो पॉपुलेशन है उसके कैरेक्टरिस्टिक किए थे कि एक पॉपुलेशन का इफेक्ट कैसे होता है, कैसे इंक्रीज़ हो रही है, कैसे डिक्रीज़ हो रही है। ठीक है, किसी भी एरिया के अंदर हमारे पास जो पॉपुलेशन है, ठीक है, यानी कि थाउजेंड्स ऑफ ईयर अगो अगर हम लोग जाते हैं हमारी अर्थ के ऊपर, तो मिलियंस ऑफ ईयर अगो हमारी अर्थ के ऊपर कुछ नहीं था। वहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट टाइम जो भी ऑर्गेनिज्म अपीयर हुए थे, ठीक है, तो उस ऑर्गेनिज्म को हम लोग नाम देते हैं किसका, पायोनियर कम्युनिटी का। ठीक है, फर्स्ट फॉर्म। उसके बाद चेंजेस आए, बहुत चेंजेस आए, बहुत चेंजेस आए, और आज अगर हम अपने आप को यहाँ पर माने कि भी ह्यूमन बीइंग यहाँ पर प्रेजेंट है या अदर बायोडाइवर्सिटी जो है वो हमारी अर्थ के ऊपर प्रेजेंट है, तो this final term is called as a climax community. ठीक है, पायनियर कम्युनिटी हम मानते हैं कि सबसे पहले जो बैक्टीरिया लाइक ऑर्गेनिजम्स थे, not bacteria, bacteria like organism पहले आए थे, तो एक सीक्वेंस हुआ, यानी कि कुछ ऑर्गेनिज्म आए, फिर चेंजेस आए, फिर दूसरे आए, फिर तीसरे आए। तो इनको कनेक्ट करने के लिए यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी कि first step to last step आने के लिए जो हमें एक सीरियल करना पड़ा, चेंजेस जो आए, स्टेप बाय स्टेप जो प्रोसेसिंग हुई, उसमें जो कम्युनिटी होती है उसको नाम देते हैं हम लोग, सिंगल को सीर और कम्युनिटी को नाम दिया जाता है सीरल कम्युनिटी का। ठीक है, तो हम इसके बारे में स्टडी करेंगे सक्सेशन के अंदर। First of all, what is the meaning of ECOLOGICAL SUCCESSION? It is a natural development of a series of biotic communities. ये देखिए, अभी जो मैंने आपको बताया था कि भाई अर्थ जब ओरिजिनेट हुई थी तो उससे लेके अब तक जो चेंजेस आए हैं, बायोटिक यानी कि लिविंग कंपोनेंट आए, ठीक है, एट द सेम साइट, उसी जगह पर, one after the other till, एक के बाद एक चेंजेस आने, जब तक कि क्लाइमैक्स का मतलब है फाइनल कम्युनिटी ना आ जाए जिसके अंदर फर्दर कोई चेंजेस हम नहीं करना चाहते। ठीक है, यानी कि नेचर कोई और चेंज नहीं कर पा रही है उसमें, हम उसको बोलते हैं क्लाइमैक्स कम्युनिटी। ठीक है, अब उसके बाद देखते हैं कि जो क्लाइमैक्स कम्युनिटी है वो क्या है, कैसे करेगी। Important characteristics of all community is that कि their composition and structure constantly change in response to the changing environment condition. जो भी कम्युनिटी आती है उसके लिए एक रिस्पॉन्स क्या आता है कि एनवायरनमेंट के अंदर जो भी चेंज आते हैं वो उसको रिस्पॉन्स ज़रूर करेगी, उसके अकॉर्डिंग ही वो अपने आप को चेंज करती है। ठीक है, अब चेंजेस कैसे हो सकते हैं, अगर हम लोग बात करें चेंजेस का मतलब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, तो बायोटिक कम्युनिटी की बात हो रही है, तो बायोटिक कम्युनिटी में चेंजेस कौन से आ जाएंगे। इसमें फर्स्ट चेंज हम लेंगे कि जो स्मॉल लाइफ जिन ऑर्गेनिजम्स की है, सॉरी स्मॉल लाइफ जिन ऑर्गेनिजम्स की है, उनकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है। स्मॉल लाइफ ऑर्गेनिज्म की डेथ हो जाएगी। जिनका लाइफ स्पैन, फर्स्ट चैप्टर में हमने किया था लाइफ स्पैन, जिनका लाइफ स्पैन लॉन्ग होता है वो ऑर्गेनिज्म जो है सर्वाइव करते हैं फॉर लॉन्गर टाइम पीरियड, ठीक है, लॉन्गर टाइम पीरियड के लिए सर्वाइव कर सकते हैं। अगर बायोटिक कम्युनिटी अनस्टेबल है, ठीक है, अनस्टेबल का मतलब कि उसके अंदर एनवायरनमेंट की जो फ्लक्चुएशंस हैं उनकी वजह से बहुत इफेक्ट होता है, तो अनस्टेबल जो बायोटिक कम्युनिटी होती है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, स्टेबल कम्युनिटी के अंदर during the ECOLOGICAL SUCCESSION processing, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्या हो जाएगा कि अगर अनस्टेबल से स्टेबल बन गया तो इसका मतलब लिविंग मास, जिसको हमने किसका नाम दिया था, बायोमास, ये भी क्या हो जाएगा हमारा, इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। अगर ये इंक्रीज हो रहा है, अगर हम लोग बात करते हैं प्लांट्स के बिहाफ पे, तो प्लांट्स के अंदर ह्यूमस कंटेंट जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। ह्यूमस भी क्या हो जाएगा यहाँ पे, इंक्रीज हो जाएगा। ह्यूमस इंक्रीज होगा तो प्लांट की productivity that will also be going to be increases, productivity increase हो जाएगी। प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो रही है तो more stable, more stable food chain हमें मिलेंगी। अगर स्टेबल फूड चेन है तो वो किसको फॉर्म करेंगी, फूड वेब को, ठीक है। ये चेंजेस आएंगे किसमें, एक बायोटिक कम्युनिटी के अंदर during the process of a succession, succession process जब चलेगा उसके अंदर। आगे देखिए, these changes lead, अब ये जो चेंजेस आ रहे हैं, this changes will lead finally to a community that is near equilibrium, जो इक्विलिब्रियम के कंडी कगार पे होगी, यानी कि उसके बाद उसमें चेंजेस नहीं आएंगे, चेंजेस आएंगे तो नेग्लिजिबल होंगे, with the environment and that is called the climax community, ठीक है। और एनवायरनमेंट के बाद फाइनली क्या आ जाएगी, क्लाइमैक्स कम्युनिटी आ जाएगी। तो यहाँ पे एक डेफिनेशन और आपकी आ रही है ECOLOGICAL SUCCESSION की, यस ये देखिए, the gradual and fairly predictable change in the species composition of a given area, जो हम इजीली ऑब्जर्व कर सकते हैं, ठीक है। इसका सबसे एग्जाम, बढ़िया एग्जाम्पल अगर हम लोग लें तो ये होता है न्यूली फॉर्म्ड पॉन्ड का, ठीक है, या फिर बेयर रॉक, या बैरन लैंड, बंजर पड़ी कोई ज़मीन है, उस पर हम लोग मान लो 10-20 साल बाद जब गए तो हमें वहाँ पे ग्रासेस वगैरह दिखी, ठीक है। कुछ टाइम बाद देखा हमने वहाँ पे और थोड़ी वेजिटेशन बढ़ गई। तो ये जो वेजिटेशन आप लोग देखते हैं कि भाई एक जो एरिया है ऐसे ही खाली पड़ा था, कुछ टाइम बाद उसके अंदर धीरे धीरे वेजिटेशन ग्रो होनी स्टार्ट हो गई है, that all what we called as ECOLOGICAL SUCCESSION, ठीक है। अब ECOLOGICAL SUCCESSION जब बनेगा तो वहाँ पे क्या होगा, भाई कम्युनिटीज़ भी बनेंगी, उसकी कॉलोनी भी बनेंगी, ठीक है। ये देखिए इसमें दे रखा है कि स्पीशीज़ की कॉलोनीज़ भी बनेंगी उस एरिया के अंदर, नंबर जो होगा वो इंक्रीज होगा, पॉपुलेशन जो है वो कुछ स्पीशीज़ की अपीयर होगी, कुछ ही डिसअपियर हो जाएगी। देखिए वर्ड दे रखा है इसमें, their population become more numerous, some species की पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, whereas population of other species decline and even disappear. यानी कि अगर जो कंडीशंस चल रही हैं एनवायरनमेंट के अंदर during the succession problem processing, अगर वो कंडीशन उनके लिए अनसुटेबल है तो वो स्पीशीज़ क्या हो जाएँगी, ख़त्म हो जाएँगी। एग्जाम्पल डायनासोर का उठा लो, ठीक है, यानी कि ड्यूरिंग द स्नो एज जो आई थी उसमें डायनासोर उस लो टेम्परेचर को जो है, अ, एक्सेप्ट नहीं कर सकते थे। The low temperature is unfavourable for the dinosaur, that's why they all being extinct from the earth during the snow age, ठीक है। अब उसके बाद दे रखा है कि जो एंटायर सीक्वेंस चलता है कम्युनिटी का, ठीक है, कम्युनिटी का सीक्वेंस चला किसके लिए, to form the climax community, that entire sequence, उसका एक सिंगल जो पार्ट है, successive change in a given area, उसको हम लोग नाम देते हैं सीर का, ठीक है। तो सक्सेसिव सीरल स्टेजेस चलेंगे, सक्सेस का मतलब एक के बाद एक के बाद एक, with a limit of time वो चेंजेस चलेंगे और वो किसको लीड करेंगे, एक क्लाइमैक्स कम्युनिटी को, ठीक है। किसको लीड कर जाएँगे, क्लाइमैक्स कम्युनिटी को। तो क्लाइमैक्स कम्युनिटी कैसे बन रही है कि increase in the number of species organism as well as increase in the total biomass. यही हमने किया था कि बायोटिक कम्युनिटी की जो हम लोगों ने ये, अ, कुछ पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक किए थे, तो इसमें देखो मैंने बता रखा कि बायोमास का इंक्रीज जो है वो नेसेसरी है, ठीक है। नेक्स्ट है कि जो सक्सेशन है, प्रेजेंट डे की जो कम्युनिटी, आज अर्थ के हम जो भी ऑर्गेनिजम्स देख रहे हैं, एक सक्सेशन है, इसको एक्चुअली हम क्या बोलते हैं, सक्सेशन एंड इवोल्यूशन। सक्सेशन इसलिए कि यहाँ पे ये सक्सेशन जो वर्ड है हम प्लांट के लिए यूज़ कर रहे हैं कि भाई बंजर ज़मीन है उस पर एक बहुत आलिशान एक फॉरेस्ट ग्रो कर गया, ठीक है। और इवोल्यूशन किसके लिए यूज़ किया कि भाई उसमें एक स्पीशी जो पहले आई थी उसमें कुछ चेंजेस आए, उसके बाद नेक्स्ट स्पीशी आ गई, नेक्स्ट में चेंजेस आए, फिर नेक्स्ट वन आ गई, ठीक है। अब पायनियर कम्युनिटी ये एक सीक्वेंस है हमारा कि कैसे हमारी ECOLOGICAL SUCCESSION चलती है। सबसे पहले आएगी पायनियर कम्युनिटी।
पायनियर कम्युनिटी क्या होगी? Let have the definition. The species that invade a bare area. Bare area मतलब जहाँ पे कुछ भी नहीं है, चाहे वो पॉन्ड है, चाहे वो एक लैंड एरिया है, रॉक एरिया, कुछ भी है, ठीक है। या दूसरा डेफिनेशन क्या कर सकते हैं कॉमन इसका, it is a first biotic community which develop in a base area. जो भी हमने बेस एरिया लिया है, चाहे वो हमारे लिए बेयर रॉक है या हमारे लिए वो कोई और एरिया है, ठीक है, जो भी एरिया हमने लिया है, एक न्यूली फॉर्म पॉन्ड है या एक न्यूली फॉर्म कोई वाटर रिजर्वायर दूसरा हमने ले लिया, तो वहाँ पे फर्स्ट सबसे पहले जो कम्युनिटी हमें नज़र आई that is called as the pioneer community. Pioneer community के बाद वहाँ पर सीरियल कम्युनिटीज़ आ जाएंगी, जो किसकी फॉर्मेशन करवाएंगे, क्लाइमेक्स कम्युनिटी की। तो सीरियल कम्युनिटी क्या हो जाएगी, the various biotic communities that develop during succession, यानी कि सक्सेशन के प्रोसेस के टाइम पर जो बनती आ रही थी उनको बोलेंगे हम लोग सीरियल कम्युनिटी, ठीक है। देखो कॉमन अगर बताऊं, आप लोगों ने स्कूल में एंटर किया, सबसे बेसिक आप लोग क्या करते हैं, नर्सरी क्लास से स्टार्ट करते हैं। एंड कहाँ पे होता है आपका स्कूल, ट्वेल्थ क्लास में। नर्सरी क्लास है, इसको हम लोग मान सकते हैं कि this is the pioneer community, ठीक है। ट्वेल्थ क्लास स्कूल का टारगेट है, एंड ख़त्म हो जाएगा, यहाँ पे इसको हमने माना कि इट इज़ द क्लाइमेक्स, ठीक है। इंटरमीडिएट जो आपकी क्लासेस चली, ऑल आर सीरियल कम्युनिटी, ठीक है। Climax community, the stable self perpetuating and the final biotic community. Final जो वहाँ पे बन गई, जिसके अंदर चेंजेस जो है वो अनप्रिडिक्टेबल हैं, ज़्यादा चेंजेस नहीं आने वाले, चेंजेस आर वेरी रेयर, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं कि example of the areas where primary succession. Primary का मतलब सबसे पहले एक बार एनवायरनमेंट के अंदर चेंजेस आके जो हमारी कम्युनिटी बन जाती है, that is called as primary succession, ठीक है। यानी कि primary succession is a biotic succession which occur on a unoccupied area, ठीक है। अनऑक्यूपाइड एरिया जो है, यानी कि जहाँ पे कुछ भी नहीं था, उस एरिया में सबसे पहले जो सक्सेशन शुरू हुई है, that is called as primary succession. ये सक्सेशन के टाइप है, प्राइमरी सक्सेशन और दूसरा होता है हमारा सेकेंडरी सक्सेशन। सेकेंडरी सक्सेशन का एग्जांपल अगर लें तो जैसे मान लो फॉरेस्ट के अंदर आप लोग every year you commonly hear कि भाई, अ, फायर बर्स्ट आउट हो गई है, वॉल्केनिक इरप्शन हो गया जिससे, अ, नियर बाय एरिया का फॉरेस्ट हुआ डैमेज हो गया है, ठीक है। तो वो क्या हुआ, टेम्प्रेरी डैमेज है, क्योंकि वहाँ पे लाइफ थी, ठीक है। दोबारा से लाइफ को ओरिजिनेट करने में मिलियंस ऑफ ईयर का जो सीक्वेंस है वो उस लाइफ को फॉलो अप नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो सेकेंड डेफिनेशन क्या हो जाएगी सेकेंडरी सक्सेशन की, it occur in an area where a community has been removed and where nutrient are Nutrients and condition for existence are present, यानी कि वहाँ पे सिर्फ वो कम्युनिटी ख़त्म हुई है, लेकिन उस कम्युनिटी को दोबारा से एस्टैब्लिश करने के लिए जो न्यूट्रिएंट्स थे, जो लाइफ फॉर्मिंग, अ, कंडीशंस थी, सब वहाँ पर प्रेजेंट है। ये देखिए इसमें क्या दे रखा है, अ, secondary succession begin in an area where the natural biotic community have been destroyed such as abandoned farmland, burned और cut forest, land that have been flooded, यानी कि जहाँ पे बाढ़ आ जाती है, एक्सेस में फ्लड आ जाए, बाढ़ अगर किसी भी एरिया में आती है तो आफ्टर 4, 5 और 10 ईयर्स वो दोबारा से रीग्रो कर जाता है, ठीक है। Since some soil और sedimented is present, succession is faster than the primary succession, because यहाँ पर सेकेंडरी सक्सेशन में जो रॉ मटेरियल है वो ऑलरेडी प्रेजेंट है एक्सेस अमाउंट में as compare to the primary succession, इसलिए रेट सेकेंडरी सक्सेशन का फास्टर होता है as compare to the primary succession, ठीक है। अब ECOLOGICAL SUCCESSION जो है, description of ecological succession usually focus on, किसके ऊपर फोकस होता है इसका, चेंज इन वेजिटेशन की वेजिटेशन में क्या चेंजेस आ रही हैं। However this vegetational changes in turn affect food and shelter for the various animals, यानी कि एक ऑर्गेनिज्म जिसका फूड मान लो, अ, एक प्रॉपर इंसेक्ट कोई है, ठीक है, कुछ चेंजेस आए ग्रेजुअल और वो इंसेक्ट की डेथ हो जाए, तो उस इंसेक्ट के ऊपर डिपेंड करने वाले अदर जो ऑर्गेनिज्म है धीरे-धीरे या तो वो अपनी हैबिट को चेंज कर लेंगे या उन सब की क्या हो जाएगी, फाइनली डेथ हो जाएगी। Thus succession proceed the number and type of animal and decomposers also change. Decomposers की भी फॉर्मेशन में हेल्प करता है, वो भी चेंज होंगे। At any time during the primary और सेकेंडरी सक्सेशन नेचुरल और ह्यूमन इंड्यूस्ड डिस्टर्बेंस, नेचर या ह्यूमन डिस्टर्बेंस कर सकते हैं, जैसे फॉरेस्ट है, डिफॉरेस्टेशन है, इंडस्ट्रियल जो एरियाज हैं उनके लिए हम लोग कट कर रहे हैं तो वो डिफॉरेस्टेशन के अंदर हमारा इंक्लूड हो गया, ठीक है। Can convert a particular seral stage of succession to the earlier stage, यानी कि सीरियल स्टेज हमारा जो चल रहा था वो बैक जा सकता है, ठीक है। जो सीरियल स्टेज है वो अर्लियर में कन्वर्ट हो सकता है। मान लो एक बच्चा टेंथ स्टैंडर्ड के एग्जाम दे रहा था, फेल हो जाए, कौन सी क्लास में होना चाहिए था उसको, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में, बट फेल हो गया तो वापस से किसमें आ गया वो, टेंथ स्टैंडर्ड में, एक स्टेप बैक, वही यहाँ पे बता रहा है ये, ठीक है। Also such disturbance create new condition that encourage some species, और जो चेंजेस हुए हैं हो सकता है वो ग्रेजुअल चेंजेस ऐसे हों कि वो जो नई स्पीशी बने वो फर्स्ट फॉर्म जो स्पीशीज थी उससे भी बेटर हो, ठीक है। अब नेक्स्ट सक्सेशन जो होता है उसमें दो पॉइंट हमें बहुत ध्यान रखने होते हैं कि based on the nature of habitat, कि कहाँ पर सक्सेशन चल रहा है, वेदर It is water, water है तो वेट एरिया बोलते हैं, वाटर नहीं है तो dry area. Succession of plant is called hydrarch, यानी कि जहाँ पर वाटर प्रेजेंट है, ठीक है, यानी कि वाटर प्रेजेंट है, वेट कंडीशन है, तो कंडीशन क्या हो जाएगी, हाइड्राज। जहाँ पर वाटर नहीं है, wet conditions, sorry dry conditions है, वो कंडीशन क्या कहलाती है, जीराज कंडीशन, ठीक है। तो वाटर वाली wet condition hydrarch succession take place in wetter area and succession series progress from hydric to mesic. Mesic conditions वो कंडीशन होती है जहाँ पे वाटर एक मिनिमम अमाउंट पे प्रेजेंट है, जो लाइफ सस्टेनिंग के लिए, हमारी लाइफ के लिए ज़रूरी है, उतनी ही वाटर प्रेजेंट है, ठीक है। Xerarch succession take place in dry areas, यानी कि जो बेयर रॉक है वहाँ पे सक्सेशन जो होगा वो जीराज सक्सेशन होगा, पॉन्ड में चलने वाला hydrarch succession. Take place in dry area and the series progress from xeric to mesic condition, यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि हाइड्रा सक्सेशन और जीराज सक्सेशन के बीच में कॉमन क्या है, तो कॉमन कौन सी कंडीशन है, मेजिक कंडीशन, ठीक है, because both lead to the medium water condition, एक वाटर कंडीशन के मीडियम से क्रॉस हो रही हैं, that is neither too dry nor too wet, ना तो ज़्यादा गीली है ना ज़्यादा सूखी है। The species that invade a bare area are called pioneer species. जो स्पीशी सबसे पहले उस एरिया में सबसे पहले आएगी उस स्पीशी को हम किसका नाम देते हैं, पायोनियर स्पीशी का। तो प्लांट के लिए हम लोग करते हैं स्टडी इसमें। अब ये देखिए, इससे पहले दो वर्ड और देखें, एक है लिथोसीर, एक है हाइड्रोसीर। लिथोसीर का मतलब क्या हो गया, लैंड पे है, ड्राई कंडीशन में है, तो ये किससे ओरिजिनेटिंग हो रही है इसकी, बेयर रॉक से। हाइड्रोसीर का मतलब वाटर से है, तो न्यूली फॉर्म पॉन्ड जो होगा उसके लिए हम लोग कौन सी कंडीशन लगाएंगे, लिथोसीर सक्सेशन अगर बोला तो ये किसका होता है, बेयर रॉक का। हाइड्रोसीर सक्सेशन अगर वर्ड आता किसका हो जाएगा, ये पॉन्ड का या फिर न्यूली फॉर्म लेक का। अब देखिए सबसे पहले न्यूली फॉर्म जो रॉक, जो हमारा पॉन्ड है उसमें कोई ऑर्गेनिज्म नहीं है, तो वहाँ पे सबसे पहले ब्लू ग्रीन एल्गी, डायटम्स यानी कि हमारे जो माइक्रोस्कोपिक जो ऑर्गेनिज्म है वो ओरिजिनेट होंगे। तो यहाँ पे फाइटोप्लैंक्टन्स क्या हो जाएंगे हमारे लिए, these are the pioneer community, सबसे पहले राइज हुए हैं। धीरे धीरे ये ग्रो करेंगे, वाटर के अंदर न्यूट्रिएंट का कंटेंट बढ़ाएंगे, न्यूट्रिएंट का कंटेंट बढ़ाया तो वहाँ पे धीरे धीरे ड्यू टू इवोल्यूशन और चेंजेस आएंगे, दूसरे ऑर्गेनिजम्स को ये ग्रो करवाना स्टार्ट करेंगे। तो फाइटोप्लैंक्टन के बाद नेक्स्ट हमारे पास आ जाएंगे सबमर्ज प्लांट, जैसे हाइड्रीला है, वेलिसनेरिया है, ये प्लांट्स आ जाएंगे इसके अंदर, वो ग्रो करेंगे।
उसके बाद सबमर्ज के बाद आती है फ्री फ्लोटिंग। ये देखिए फ्री फ्लोटिंग सरफेस के ऊपर फ्लोट कर रही हैं। जो प्रीवियस स्टेज में देखिए इसमें प्रीवियस स्टेज के अंदर कौन से थे हमारे सबमर्ज प्लांट थे, ये हैं, और नेक्स्ट स्टेज के अंदर भी ये प्रेजेंट है, ये ख़त्म नहीं होंगे, एज इट इज़ कंटिन्यू चलेंगे। फ्री फ्लोटिंग प्लांट आ जाएंगे जैसे एजोला, पिस्टिया, लेमना, ये फ्री फ्लोटिंग प्लांट इसके साथ ग्रो करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आ जाएंगे रीड स्वाम स्टेज, यानी कि एक दलदल टाइप का जो एरिया बन जाएगा कि वाटर कंटेंट कम हो जाएगा, प्लांट्स जो है वो थोड़े से बढ़ जाएंगे। तो इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है टाइफा यानी कि सिंघाड़ा, ठीक है। सिंघाड़े का प्लांट जो होता है, इनके अंदर कंडीशन क्या होती है कि ये ऊपर सरफेस पे फ्लोट करते हैं, बट इनकी रूट्स जो होती हैं वो डेप्थ पोर्शन जो होता है पॉन्ड का या लेक का, वहाँ तक ये मर्ज करके चली जाती है, ठीक है। नेक्स्ट आएगा मार्शी मिडो स्टेज, यानी कि बिल्कुल दलदल जैसा एरिया, बट इसमें डिफरेंस क्या होता है मार्शी लैंड और इसके अंदर कि मार्शी लैंड तो मार्शी लैंड में ही रहता है, यानी कि दलदल दलदल ही बना रहता है, वो कन्वर्ट नहीं होता एक प्रॉपर फॉरेस्ट के अंदर। बट यहाँ पर जो वेजिटेशन है वो बहुत फास्टली ग्रो करती है, जिसकी वजह से वाटर कंटेंट इसका बहुत जल्दी रिड्यूस हो जाता है और ये एक ड्राई लैंड एरिया के अंदर कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाता है। तो मार्शी मीडो के अंदर हमारे जो स्मॉल हर्ब्स वगैरह के जो प्लांट्स होंगे स्मॉल साइज़ के, वो इसमें ग्रो करते हैं। नेक्स्ट आता है स्क्रब स्टेज। स्क्रब स्टेज के अंदर हमारी जो श्रब्स हैं, लार्ज श्रब्स के जो ट्रीज़ हो जाएंगे, स्मॉल ट्रीज़ हैं, वो इसके अंदर ग्रो होंगे। और फाइनल क्या आ जाएगी हमारी लार्ज ट्रीज़। तो फॉरेस्ट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा क्लाइमैक्स कम्युनिटी। अगर इसमें पूछा जाए कि सबसे पहले कि भाई यहाँ पे हमारी पायोनीर कम्युनिटी कौन सी है, तो पायोनीर कौन सी हो जाएगी, फाइटोप्लैंक्टन्स वाली, और submerge plant, submerge free floating plant, reed swamp, marshy meadow stage, scrub stage, ये सवा-, सभी के सभी हमारी कौन सी कम्युनिटी हो जाएंगी, सीरियल कम्युनिटी हो जाएंगी। और फाइनल क्लाइमैक्स कम्युनिटी कौन सी हो जाएगी हमारी, फॉरेस्ट की, ठीक है। रॉक के ऊपर कैसे होगा, रॉक में देखिए एक बेयर रॉक की स्टेजेस कौन सी है, क्योंकि एनसीईआरटी में गिवन नहीं है ये वाला आपका, तो आप ध्यान से देखिएगा इसको। बेयर रॉक में सबसे पहले लाइकेंस और मॉसेस ग्रो होंगे। लाइकेंस और मॉसेस जो होते हैं ये लिटिल बिट एसिडिक नेचर है इनका, तो इनकी जब ये अपनी रूट्स को डीपली टग आउट करते हैं किसी रॉक के अंदर, तो ये धीरे धीरे एक एसिड रिलीज़ करेंगे, ठीक है। और वो एसिड जो एसिड नहीं एक्चुअली हम बोल सकते हैं, इनके रूट के अंदर कुछ हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम्स होते हैं जो कन्वर्ट कर देते हैं सॉलिड पार्टिकल को इनटू स्मॉल फाइन पार्टिकल, यानी कि रॉक को कन्वर्ट करके किसमें कन्वर्ट कर देंगे, सॉइल पार्टिकल की फॉर्मेशन करेंगे। जब सॉइल बन जाएगा तो वहाँ पे न्यूट्रिएंट आ जाएंगे, ठीक है। न्यूट्रिएंट अगर वहाँ पे प्रेजेंट है, उसके बाद वाटर अवेलेबल हो रहा है उनको रेनफॉल से या मॉइस्चर से, तो हर्ब्स और ग्रासेस वहाँ पे ग्रो करेंगे। हर्ब्स और ग्रासेस जब ग्रो करेंगे तो और ज़्यादा न्यूट्रिएंट कंटेंट बढ़ेगा, बायोमास बढ़ेगा, वो किसको किसको सपोर्ट करेंगे फिर शर्ब्स और फर्न्स को। उसके बाद शर्ब्स और फर्न्स के बाद क्या आ जाएगा, लार्ज शर्ब्स और स्मॉल ट्रीज आ जाएंगे। फाइनली क्या आ जाएगा, लार्ज ट्री, यानी कि लार्ज ट्री का मतलब यहाँ पे हमारा फाइनल क्या है, दोबारा से फॉरेस्ट का आना, ठीक है। तो क्लाइमैक्स कम्युनिटी दोनों ही कंडीशन में हमारी क्या होती है, फॉरेस्ट, चाहे वो हमारी हाइड्राच सक्सेशन है या हमारी जीरा सक्सेशन है, दोनों की क्लाइमैक्स कम्युनिटी हमेशा क्या होती है, फॉरेस्ट होती है, ठीक है। उसके बाद let us move to the next topic, NUTRIENT CYCLING। NUTRIENT CYCLING का मतलब कि जो नेचर में साइकिल चलती हैं, तो आप लोगों ने नाइन्थ स्टैंडर्ड के अंदर भी कर रखा है कि भी नेचर के अंदर हमारी कार्बन साइकिल है, नाइट्रोजन साइकिल है, ऑक्सीजन साइकिल है, डिफरेंट साइकिल्स चलती हैं। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं कि साइकिल के अंदर जो, जो सॉइल है वो हमारे एक रिजर्वायर की तरह एक्ट करती है, सॉइल एंड ओशंस, ठीक है, रिजर्वायर की तरह एक्ट करती है। तो रिजर्वायर के फॉर्म में हमारी सॉइल जो है वो रिजर्वायर है, यानी कि बहुत सारे उसके अंदर न्यूट्रिएंट जो है वो उसके अंदर प्रेजेंट है। तो एक पॉइंट यहाँ पे हमारा स्टैंडिंग स्टेट, स्टैंडिंग स्टेट का मतलब, स्टैंडिंग स्टेट का मतलब क्या हो जाएगा कि सॉइल के अंदर एट अ पर्टिकुलर टाइम, जो गिवन टाइम हमने लिया है उसमें जो न्यूट्रिएंट कंटेंट प्रेजेंट है, that nutrient content is called as a standing state, ठीक है। स्टैंडिंग स्टेट जो है ये डिफरेंट ECOSYSTEM की अलग-अलग हो सकती है, सीजनल टाइम पे वेरी कर सकती है, प्रॉपर नहीं होगी, वेरी करेगी according to the seasonal basis. अब जो न्यूट्रिएंट्स हैं इनको ECOSYSTEM एक प्रॉपर मेथड के थ्रू इनटेक और आउट करता है। इनटेक को हम नाम लेते हैं इनफ्लक्स, आउट रिलीज करने का इसको नाम हम देते हैं इफ्लक्स। यानी कि आपके ना इलेवेंथ स्टैंडर्ड का क्वेश्चन है जो एग्जाम में मोस्टली बच्चों का रॉन्ग हुआ था, इनफ्लक्स और इफ्लक्स। इफ्लक्स का मतलब आउट, बाहर रिलीज करना, इनफ्लक्स का मतलब इनसाइड लेना। हम जो लेंगे वो इनफ्लक्स, जो हम रिलीज करेंगे वो इफ्लक्स, ठीक है। तो ये जो साइक्लिंग चलेगी जिसके थ्रू ये प्रोसेस चलेगा, that is called as NUTRIENT CYCLING। और इन NUTRIENT CYCLING को दूसरा नाम दिया जाता है biogeochemical cycle. Biogeochemical cycle हम क्यों बोलते हैं? बायो क्योंकि लिविंग मैटर यूज़ है, जियोलॉजिकल वर्ड यहाँ पे यूज़ कर रखा है क्योंकि इसके अंदर एबायोटिक कंपोनेंट जो हैं रॉक्स, एयर, वाटर सभी के सभी इंक्लूडेड हैं। केमिकल क्योंकि केमिकल चेंजेस इसके अंदर अकर होते हैं। NUTRIENT CYCLE दो टाइप्स की होती है, अपनी टू टाइप की होंगी, गैसेस एंड सेडिमेंट्री। तो आपको जो स्टडी करनी है गैसेस में वो तो है एक तो कार्बन डाइऑक्साइड की, एक है नाइट्रोजन की। नाइट्रोजन की cycle as you have study in eleventh standard, तो वो यहाँ पे डिस्क्राइब नहीं होती है आपकी।
सेडिमेंट्री के अंदर हम यूज़ करते हैं फॉस्फोरस साइकिल की। नाइट्रोजन साइकिल दोबारा से एक बार इलेवन स्टैंडर्ड की बुक्स उठा के देख लीजिएगा आपने। Carbon dioxide cycle as you all know, इसके अंदर क्या हो जाएगा कि एटमॉस्फेरिक जो कार्बन डाइऑक्साइड है, इसका मेन जो रिजर्वायर है कौन यूज़ करता है इसको, इसको यूज़ करते हैं हमारे plants as a photosynthetic material. वो यूज़ करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करेंगे, फिक्स करने के बाद वो रिलीज़ करते हैं oxygen in the atmosphere. But during respiration वो दोबारा से क्या रिलीज़ करेंगे, carbon dioxide. Burning of fuel है, ये कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ कर रही है। हमारी व्हीकल्स का, व्हीकल्स के अंदर जो कंबशन होता है फॉसिल फ्यूल्स का, वो भी किसको रिलीज़ कर रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज़ कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा एक्वाटिक हैबिटेट के अंदर जो एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म है, जो हमारे एल्गीज़ हैं, ठीक है, डायटम्स वगैरह हैं, वो यूज़ करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को इन द सोर्स फोटोसिंथेसिस में। इसके अलावा जो डिजॉल्व ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड होती है हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर, स्पेशली ओशियंस के अंदर, वो किस में कन्वर्ट होती है, कैल्केशियस सेडिमेंट्री, यानी कि हमारे जो मोलस्का वगैरह की जो ऑर्गेनिज्म है उनकी शेल बनी होती है कैल्शियम कार्बोनेट की, तो वो कैल्शियम कार्बोनेट किससे बनता है, वाटर के अंदर प्रेजेंट जो कैल्शियम है जब वो रिएक्ट करेगा with the carbon dioxide present inside them, ठीक है, तो वो फॉर्म करेगा कैल्शियम कार्बोनेट की शेल। उसके बाद नेक्स्ट आता है कि जो रिजर्वायर है गैसियस टाइप ऑफ न्यूट्रिएंट, वो क्या है। रिजर्वायर का मतलब भंडार कहाँ मिलेगा हमें, इसका मेन आता है हमारा एटमॉस्फेयर का, ठीक है। और सेडिमेंट्री साइकिल्स जो होती हैं इनका रिजर्वायर है हमारे अर्थ क्रस्ट के अंदर। एनवायरमेंटल फैक्टर जो अफेक्ट करेंगे इसको वो कौन-कौन से हैं, सॉइल है, मॉइस्चर है, पीएच, टेम्परेचर, ये सब रेगुलेट करते हैं कि कितना अमाउंट रिलीज होता है हमारा एटमॉस्फेयर के अंदर इन सब का। अब यहाँ पे मैंने जो वर्ड बोला है कि रिजर्वायर, रिजर्वायर का फंक्शन क्या है, the function of reservoir is to meet the rate of influx and efflux. इसका मेन मोटो क्या है कि एक इम्बैलेंस जो क्रिएट हो रहा है इनटेक में और रिलीज में, उसको मेंटेन करके रखना, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम स्टडी करते हैं द फॉस्फोरस साइकिल। फॉस्फोरस साइकिल देखिए ये रही फॉस्फोरस साइकिल, इसका मेन रिजर्वायर रॉक बताया था, तो रॉक की जब वेदरिंग होगी तो फॉस्फोरस रिलीज होगा, वो सॉइल में सॉल्यूशन के फॉर्म में यूज़ होगा। डिट्रिटस ऑर्गेनिज्म उसको यूज़ कर रहे हैं, डिकम्पोजिशन प्रोसेस चलेगा उनके लिए, डिट्रिटस के लिए। सॉइल में से जो प्रोड्यूसर यानी कि प्लांट उसका अपटेक करते हैं, कुछ ऐसा होगा जो, अ, due to rain water run off हो जाएगा, बाकी प्लांट ने ले लिया प्रोड्यूसर ने, प्रोड्यूसर को एक कंज्यूमर ने ईट किया, कंज्यूमर को ईट किया दूसरे कंज्यूमर ने, उनकी जब डेथ होगी, चाहे वो प्लांट हो या हमारे लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, दूसरे कोई भी, अ, कंज्यूमर है, चाहे वो प्राइमरी है, सेकेंडरी है, टर्शरी, कोई भी कंज्यूमर है, जब उनकी डेथ होगी तो किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, डिट्रिटस में। डिकम्पोजिशन चलेगी तो वापस किस में चला जाएगा, सॉइल सॉल्यूशन के अंदर। तो ये हमारी होती है फॉस्फोरस साइकिल, ठीक है।
नेक्स्ट है कि हमारे ECOSYSTEM के अंदर कार्बन की कितनी परसेंटेज है, क्या इसकी वैल्यू है। तो इसमें देखिए कि एनवायरनमेंट के अंदर जो कंस्टिट्यूएंट है वो 49% है बाय ड्राई वेट ऑर्गेनिज्म का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इसमें परसेंटेज आपकी दे रखी है कि ओवरऑल ग्लोबल वर्ल्ड में ओशन के अंदर कितनी है, ओशन के अंदर 71% कार्बन है। ये दे रखी है dry weight of the organisms कितना प्रेजेंट है, 71% किसके अंदर दे रखा है, ये दे रखा है हमारा ओशन के अंदर, ठीक है। इसीलिए बोला जाता है कि ओशन जो है वो मेन रिजर्वायर हैं किसके, हमारे कार्बन डाइऑक्साइड के। और एटमॉस्फेयर के अंदर जो और कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट है उसमें से टोटल सिर्फ 1% ही ऐसी है जो ग्लोबली यूज्ड अप हो रही है ग्लोबल वार्मिंग कंसेप्ट के अंदर। According to estimate four into ten to power mine, ten to power thirteen kilogram of carbon fix होती है every year by the plants, ठीक है। ये एवरी ईयर फिक्स करते हैं हम, कौन फिक्स कर रहा है, हमारे प्रोड्यूसर यानी कि हमारे plant. A considerable amount of carbon return to the atmosphere as C O two दस, यानी कि कार्बन को हमने यूज़ किया लेकिन रिटर्न किस फॉर्म में कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में due to the respiratory activities, ठीक है। कुछ अमाउंट सेडिमेंट्स का मैंने किसके अकॉर्डिंग बताया है कि जो हमारे फॉसिल फ्यूल्स हैं वो बन जाते हैं या वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ हैं वो भी रिलीज़ करते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर ऐड करने के लिए। और बाकी हमने ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है ये आपको पता ही है कि ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट होता है कि it has a capacity to trap the heat, sunlight को ट्रैप कर लेती है, उसको रिलीज नहीं करती। When the earth temperature increases by 1 degree Celsius, overall earth का टेम्परेचर अगर 1 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हो जाता है तो इस इफेक्ट को हम नाम देते हैं एल नीनो इफेक्ट का, ठीक है। ये सारे कॉन्सेप्ट हम स्टडी करेंगे चैप्टर नंबर 16 में। अब नाउ द पॉइंट कंटेंट कि भाई फॉस्फोरस और नाइट्रोजन साइकिल में हम डिफरेंस कैसे करें। कार्बन साइकिल तो गैसेस साइकिल है, phosphorus cycle is a sedimentary cycle. Carbon cycle take place in both hydrosphere and the lithosphere, but phosphorus cycle take only in the place lithosphere, ठीक है। During respiration carbon dioxide is released, carbon release हो रहा है in the form of carbon dioxide, but no such release take place in respiration. Exchange of gases occur between carbon and organism, यानी कि जो एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड है फोटोसिंथेसिस के थ्रू यूज हुई, दूसरे ऑर्गेनिज्म ने उसको रेस्पिरेशन के थ्रू रिलीज कर दिया, बट ऐसा कोई एक्सचेंज हमारा किस में नहीं चलता, बिटवीन द फॉस्फोरस साइकिल, यानी कि ऑर्गेनिज्म और एनवायरनमेंट दोनों के बीच में एक्सचेंज है, बट ऐसा एक्सचेंज किस में नहीं चल रहा हमारा, फॉस्फोरस साइकिल में। नेक्स्ट जो इसका लास्ट टॉपिक अपना बचता है वो है हमारा इन ECOSYSTEM SERVICES.
हमारी ECOSYSTEM हमें क्या क्या प्रोवाइड कर रही है, सर्विसेज क्या क्या दे रही है, ठीक है। तो इसमें देखिए ECOSYSTEM SERVICES का मीनिंग क्या है, द प्रोडक्ट ऑफ ECOSYSTEM, चाहे वो इकोनॉमिक वैल्यू के हैं, एनवायरमेंटल के लिए हैं या हमारे एस्थेटिक, हमारी आस्था के लिए हैं, हम उनको किसका नाम देते हैं, ECOSYSTEM SERVICES। तो सबसे मेजर हमारे फॉरेस्ट हैं। फॉरेस्ट एक तो एयर को प्यूरीफाई करते हैं, NUTRIENT CYCLING को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं, वाइल्ड लाइफ का एक हैबिटेट है, पॉलिनेशन में हेल्प करवाते हैं, ठीक है, और साइट है कार्बन की, यानी कि बहुत सारे ऐसी वैल्यूएबल थिंग्स हैं जो ECOSYSTEM हमें जो है प्रोवाइड कर रही है। एक हमारे इकोलॉजिस्ट थे रॉबर्ट कॉन्सेंसा, और इनके कलीग्स ने क्या किया कि ओवरऑल मेज़र करके देखा कि अगर हम लोग नेचर से जो मिल रहा है अगर हम उसकी प्राइस लगा दें, ठीक है, कि एक पर्सन कितना सपोर्ट कर रहा है, तो इसने कहा कि अप्रॉक्सीमेटली यूएस के 33 ट्रिलियन, यानी कि 33 ट्रिलियन डॉलर्स ये प्रोडक्ट जो हैं ये बना के दे रही है हमारी नेचर। और ग्रॉस वैल्यू अगर इसकी हम निकालें, यानी कि हम कितना दे पा रहे हैं इसको रिटर्न में, hardly we are giving 18 trillion dollar हम इसको रिटर्न कर पा रहे हैं, यानी कि 10% से भी कम जो एनवायरनमेंट हमें दे रही है। सॉइल फॉर्मेशन में ये 50% यूज़ अप कर रही है, रिक्रिएशन जो हो रहा है इसका वो 10% का ही है, और क्लाइमेट के लिए ये कितना दे रही है, 6%। यानी कि टोटल अगर हम लोग देखें कि एनवायरनमेंट ECOSYSTEM के अंदर जो एनवायरनमेंट का फैक्टर है, बायोटिक अबायोटिक, ह्यूमन बींग्स को छोड़ दें अगर हम लोग, तो बाकी फैक्टर कितना यूज़ कर रहे हैं हमारे इसको, 50 प्लस 10 प्लस 6, यानी कि 66% नेचर वापस ले रही है, 44% हम लोग यूज़ करते हैं, और उस 44% की फॉर अ सिंगल पर्सन कितनी वैल्यू है, 33 ट्रिलियन डॉलर्स पर ईयर एक पर्सन यूज़ कर रहा है, ठीक है। तो ये आपका चैप्टर था कम्प्लीटली, ठीक है, जो हम लोगों ने किया है। एक इसमें एक डेफिनेशन और रहा है आपकी, लिटर वर्ड भी कई बार यूज़ करते हैं डिट्रिटस की जगह। तो लिटर क्या होता है कि it is simply dry fallen जो प्लांट का मैटर होता है उसको बोलते हैं, और डिट्रिटस के अंदर डेड रिमेन आता है बोथ प्लांट एंड एनिमल्स का, ठीक है। तो this is all about your chapter ECOSYSTEM। Go on studying, keep safe, stay at home.